Hi everyone, welcome to JrTutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो यार बहुत सारे बच्चों का मुझे मैसेज आ रहा है कि उनके एग्जामिनेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो सबसे पहले मेरे सभी प्यारे बच्चों को, जिन भी स्टूडेंट्स का एग्जाम है, जो भी स्टैंडर्ड में आप लोग पढ़ते हो, तो मेरी तरफ से all the very best to all my dear students. बहुत अच्छे तरीके से एग्जाम लिखना। सब कंटेंट हमारे चैनल के ऊपर पहले से प्रेजेंट है। आप जो भी स्टैंडर्ड में हो, खासकर नाइन्थ के स्टूडेंट्स, उनके लिए जो वीडियो बना रहा हूं मैं, आप लोगों के लिए पूरा का पूरा सिलेबस प्रेजेंट है। आप जो भी चैप्टर जैसे भी पढ़ना चाहते हो आप पढ़ सकते हो, हर चीज आपको मिल जाएगा। तो all the very best, exam अच्छे से लिखना, अच्छे से मार्क्स लेके आना, ठीक है। तो चलो आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं, आज का एक वीडियो बेहतरीन तरीके से लेकर आया हूं, जिसमें हम लोग नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए, जैसा कि आप जानते हो कि सिलेबस तो पूरा ऑलरेडी कंप्लीटेड है, हर चैप्टर, हर सब्जेक्ट का, हर लेक्चर बाय lecture videos है, लेकिन जो प्रॉब्लम सेट हमारा चल रहा था, प्रॉब्लम सेट हमने स्टार्ट किया था सभी के लिए पढ़ाना। तो नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो मैथ्स टू है उसका चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है Parallel Lines, तो इसका हम problem set number two solve कर रहे थे। तो आज पहुंच चुके हम अपने आखिरी पड़ाव पे, यानी लेक्चर नंबर थ्री आया हूं लेके, जिसमें बचे हुए दो एग्जाम्पल को आज हम लोग सॉल्व करवाने वाले हैं। पूरा का पूरा एग्जाम्पल आज कंप्लीट हो जाएगा, मतलब प्रॉब्लम सेट जो बचा है हमारा, प्रॉब्लम सेट नंबर टू का जो बचे हुए एग्जाम्पल है उसको कंप्लीट कराएंगे। सिर्फ दो ही एग्जाम्पल आज करना है, लेकिन बहुत मजेदार एग्जाम्पल है ये, दोनों में से कोई एक एग्जाम में पूछता है, ज्यादातर चांस है। तो ये दोनों देख लो अच्छी तरीके से, हो सकता है इसमें से कोई एक एग्जाम में आ जाए और बहुत अच्छे तरीके से आप एग्जाम में मार्क्स भी निकाल पाओगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करेंगे। बस स्टार्ट करने से पहले एक और चीज, हमारे वीडियोस अच्छी तरीके से देखो, वीडियोस को प्यार दो, लाइक करो और दोस्तों के साथ शेयर करो। और साथ ही में आप मुझसे सोशल मीडिया पे कनेक्ट हो सकते हो, बहुत जरूरी है आज के डेट में कनेक्ट होना। तो आप अगर Instagram यूज करते हो, अगर मुझे फॉलो नहीं किया तो फटाफट से फॉलो कर लेना, link is given in the description box, ठीक है, फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो अब आ जाते हैं टॉपिक पे। तो प्रॉब्लम सेट नंबर टू हम लोग सॉल्व कर रहे थे, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा चल रहा था। इसके पहले के एग्जांपल्स हमारे लेक्चर नंबर वन और टू में कंप्लीटेड है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो, अच्छी तरीके से पढ़ाई करना। तो एक फिगर दिया हुआ है, आप देख पा रहे हो, this is the figure and there are so many angles given here, that is A B C D E F G H. यहाँ पे आठ के आठ एंगल्स दिए हुए हैं, करेक्ट है। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि Q parallel to line R, ये लाइन Q है, ये लाइन R है, ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है, ऐसा दिया हुआ है। दूसरा बोला है कि लाइन P जो है, ये P जो है ये ट्रांसवर्सल है, करेक्ट है। पैरेलल लाइन का एग्जांपल है, दो पैरेलल लाइन होते हैं, एक ट्रांसवर्सल होता है, ये हमें दिया हुआ है। हमें बोल रहा है कि एंगल A जो है, ये जो A आपको दिख रहा है, इसका वैल्यू उन्होंने दे रखा है कि एंगल A का जो वैल्यू है वो अस्सी डिग्री उन्होंने दे रखा है, ठीक है, चलो मान लिया। Find the values of F and G. F किधर है, ये F है और ये G, इन दोनों का वैल्यू निकालना है। तो हम लोग शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे अगर आप डायग्राम देखोगे दोस्तों बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि जो चीज दिया है सबसे पहले लिख लो, क्या दिया है हमारे पास। हमारे पास एक चीज दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि angle A is nothing but eighty degree which is given here. तो हम लोग क्या लिखेंगे, ये चीज हमें दिया हुआ है, ये मैंने मान लिया angle A is equal to eighty degree दिया हुआ है। अब एक और चीज यहाँ पे दिया हुआ है, अगर आप डायग्राम को फोकस कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि ये जो मेरा एंगल ए है और ये जो एंगल जी है, ये ए और ये जी, ध्यान से देखना, इस प्रकार के लाइंस है, यहाँ पे एंगल ए है, ठीक है, और यहाँ पे एंगल जी है। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होता है, एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होता है। क्यों कॉन्ग्रुएंट होता है? Because of the alternate exterior angle. ये लोग आपस में अल्टरनेट है, लेकिन ये बाहर की तरफ से है, ये भी बाहर की तरफ से, तो ये लोग क्या होते हैं आपस में एक्सटीरियर एंगल होते हैं, वो भी अल्टरनेट वाले। तो मैं क्या बोल सकता हूं यहाँ पे कि ये जो मेरा एंगल है इसका नाम जी है और ये जो एंगल ए, ये दोनों सेम हो जाएंगे। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि angle G is equal to angle A. क्यों हुए, रीजन लिख दो यहाँ पे, that is exterior alternate test, alternate angle, exterior alternate angle test के वजह से ये चीज हो पाया। तो एंगल जी ए के बराबर है, तो एंगल ए तो 80 डिग्री है, तो मेरा यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि एंगल जी का वैल्यू भी कितना हो जाएगा, 80 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, एंगल जी का वैल्यू 80 डिग्री हो गया। कहां से आया, from equation number one, from one से आ गया कि एंगल जी का वैल्यू भी 80 डिग्री आ जाएगा। तो पहला क्वेश्चन निकाल दिया। दो चीज पूछा था, एफ निकालो और जी निकालो, तो जी तो निकाल लिया, कितना आसानी से निकल गया, दो स्टेप के अंदर, विद इन टेन सेकंड के अंदर आपका जी का वैल्यू मिल गया। दो मार्क्स का क्वेश्चन पूछेगा तो एक मार्क्स आपको मिल गया, देखो कितना इजी है। लेकिन अभी अगला भी एक मार्क्स निकालना है, यानी एफ का वैल्यू भी निकालना है हम लोग। ठीक है, तो एफ का वैल्यू कैसे निकालेंगे, अगर आप डायग्राम देखोगे तो यहाँ पे एफ किधर है, ये एफ है, और ये जी का वैल्यू अभी अभी आपने निकाला 80 डिग्री आ गया। अब आप देखोगे एफ और जी में कुछ रिलेशन होता है क्या, हमको एक चीज पता है, क्या पता है दोस्तों कि लाइन जो है मेरा, जिसका नाम क्या है दोस्तों लाइन का, क्यू और आर, ये लाइन क्यू है ये आर है ना, तो लाइन क्यू जो है वो पैरेलल है लाइन आर से, and P is transversal. P मेरे लिए क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो हम लोग सीधा सीधा लिख सकते हैं देयरफॉर अगर ऐसा होता है कि दो लाइन पैरेलल है और एक ट्रांसवर्सल है, तो ये एफ और ये जी ये आपस में क्या हो रहे हैं, इंटीरियर हो रहे हैं ना, एक तरीके से लीनियर पेयर भी आप बोल सकते हो। यानी कि एफ और जी इन दोनों को अगर मैं प्लस करूंगा तो ये प्लस करके 180 के बराबर हो जाएंगे, तो हम लोग लिख सकते हैं therefore angle F plus angle G that will be equal to 180 degree. कहां से आया, बिकॉज ऑफ इंटीरियर एंगल। ठीक है, या फिर आप सीधा सीधा लिख सकते हो लीनियर पेयर की वजह से आ रहा है। ठीक है, समझ में आया। एंगल एफ मुझे पता नहीं है तो एंगल एफ के जगह पे मैं same to same angle F ही लिखूंगा, प्लस एंगल जी अभी अभी निकाला मुझे 80 डिग्री है, इज इक्वल टू 180 डिग्री। तो ये 80 उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो therefore angle F will be equal to 180 minus 80 degree. तो देयरफॉर यहां से मुझे क्या मिल जाएगा, एंगल एफ का वैल्यू मिल जाएगा जो कि आ जाएगा 100 डिग्री। आ गया आंसर खत्म, हमारा आंसर आ गया एफ का वैल्यू। यानी कि जो चीज हमें पूछा था, क्या पूछा था कि एंगल जी का वैल्यू निकालो, 80 डिग्री आ गया, और एंगल एफ का वैल्यू निकालो तो एंगल एफ का वैल्यू भी आ गया 100 डिग्री। कितना आसानी से दोनों क्वेश्चन का आंसर हमने निकाल लिया। और दो मार्क्स का अगर एग्जांपल पूछेगा तो आराम से हम लोग विद इन 15-20 सेकंड के अंदर चुटकी बजाते ही हमारा आंसर निकल जाएगा। और कितनी अच्छी तरीके से हमने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूं ये पूरा पूरा एग्जाम्पल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा आज के लिए पहला क्वेश्चन और आपके लिए क्वेश्चन नंबर 6 इस प्रॉब्लम सेट का समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आखिरी क्वेश्चन है, मतलब दो ही लेके आया था, दो ही छोटा सा लेक्चर था, दो ही लेक्चर था, आई मीन टू से दो ही क्वेश्चन था, तो एक क्वेश्चन कर लिया। अब अगला भी क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है, फटाफट से सॉल्व करते हैं, फिर छुट्टी बनाते हैं। ठीक है, चलो आज का आखिरी क्वेश्चन और आपके लिए दूसरा और इस प्रॉब्लम सेट का सातवां। क्या बोल रहा है देखो, एक फिगर दिया हुआ है जिसमें बोल रहा है कि ये जो लाइन ए बी है वो पैरेलल है किससे, सी एफ से। ये पूरा लाइन दिख रहा है, ये पूरा लाइन सी एफ है, ये ए बी है, चलो ठीक है मान लिया। And line BC is parallel to ED, ये बीसी वाला लाइन भी ईडी से पैरेलल है, चलो ठीक है मान लेते हैं, दोनों आपस में एक दूसरे को पैरेलल है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है कि प्रूव दैट एंगल एबीसी और एफडीई इक्वल है। एबीसी किधर है, एंगल एबीसी मतलब ये वाला जो एंगल है एंगल एबीसी और एफडीई, एफ किधर है, एफडीई मतलब कौन सा वाला एंगल होगा, एफडीई मतलब ये वाला एंगल। तो ये एंगल और ये एंगल एक दूसरे को इक्वल है यानी कॉन्ग्रुएंट है, ऐसा प्रूफ करके दिखाना है। तो कैसे करेंगे प्रूफ, स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, बिल्कुल ध्यान से देखना। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक चीज जो भी चीज हमें दिया हुआ है वो लिख लेते हैं हम लोग। क्या दिया हुआ है कि लाइन जो है मेरा ए बी पैरेलल है किससे, लाइन सी एफ से। ये हमें पैरेलल जो है ना वो ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ये भी लिख लिया करो, जो भी चीज दिया है ना उसको लिख दिया करो। ये दिया हुआ है एंड साथ ही में बोल रहा हुआ है कि लाइन बीसी जो है ये पैरेलल है लाइन ईडी से, ये हम लोग को दिया हुआ है, ऐसा लिख देने का ब्रैकेट बना के, इट इज गिवन हियर, ये हम लोग को क्या है गिवन दिया हुआ है, ठीक है। कोई परेशानी है यहां तक? यहां तक समझ में आ गया, बहुत सिंपल है, दस क्वेश्चन में से जो चीज दिया हुआ है वो लिख लिया हमने। अब ये गिवन समझ में आ गया तो उसके बाद हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये क्या है गिवन है, हम लोग को प्रूफ क्या करना है, यहाँ पे ध्यान से देखना, टू प्रूव, हमें प्रूफ क्या करना है, पूरा प्रूफ करके दिखाना है ना, तो ये प्रूफ करना है, मतलब angle A B C is equal to angle F D E, ये हम लोग को क्या करना है, प्रूफ करके दिखाना है। <coughs> सॉरी, देखो यहाँ पे एंगल एफ डी ई को इक्वल प्रूफ करके दिखाना है, ये मेरा प्रूफ हो गया। और एक्चुअल में हम यहां से क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे, ऐसे लिखते हैं हम लोग। तो ये टू प्रूव ये है और प्रूफ हम लोग अभी सबूत पेश करेंगे और इसको शो करके दिखाएंगे, प्रूफ करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले प्रूफ क्या है, हम लोग का सबूत क्या है, हम एक चीज बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, क्या जानते हैं दोस्तों, कि मेरा जो पहला लाइन है ए बी वो सी एफ को पैरेलल है, ये मेरा पहला लाइन है ए बी, ये सी एफ को क्या है, पैरेलल है। तो मैं लिखता हूं यहां पे प्रूफ मेरे सबसे पहले ये line A B is parallel to line C F, और इसी में अगर आप देखोगे ए बी सी एफ को पैरेलल है, और उसी में अगर आप देखोगे तो मेरा जो बीसी वाला लाइन है ये एक तरीके से ट्रांसवर्सल जैसा काम करेगा, या फिर जो ईडी वाला लाइन है ये भी क्या करेगा, ट्रांसवर्सल जैसा काम करेगा। तो मैं क्या कर सकता हूं, यहाँ पे पहला वाला जो लाइन है बीसी, इसको मान लेता हूं ट्रांसवर्सल, तो बीसी इज ट्रांसवर्सल, क्या मान लिया मैंने कि बीसी इज ट्रांसवर्सल। तो यहां पे क्या हो गया, दो पैरेलल लाइन, मतलब ये दोनों देखो ये वाला लाइन और ये वाला लाइन पैरेलल लाइन, और ये ऐसा जा रहा है, मतलब उसके लिए क्या हो गया, ट्रांसवर्सल हो गया। तो मैं सीधा सीधा क्या बोल सकता हूं, अगर आप बिल्कुल ध्यान लगा के अगर आप देखोगे यहां पे तो एंगल एबीसी अगर आप देखो ये वाला एंगल, ठीक है, एंगल एबीसी, और दूसरा वाला जो एंगल ये बीसीडी, मतलब ये वाला एंगल, ये दोनों देखो ऐसा बन रहा है ना, मतलब ये वाला एंगल जिसका नाम है बी और ये वाला एंगल जिसका नाम है सी, तो ये दोनों क्या है एक दूसरे को अल्टरनेट बना रहे हैं ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि therefore angle A B C is equal to किससे हो जाएगा, A B C equal to B C D से इक्वल हो जाएगा। तो एंगल बी सी डी से इक्वल हो गया। ये क्यों हुआ, बिकॉज ऑफ अल्टरनेट एंगल। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, क्यों क्यों हुआ ये, ये अल्टरनेट एंगल है इसीलिए हुआ, ठीक है, अल्टरनेट एंगल इसीलिए हुआ। अगला क्वेश्चन मतलब अगला स्टेप, ये एक चीज हो गया, इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, इसको चाहिए तो मान लो इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। अब एक और चीज देखो, यहां पे अगर आप बिल्कुल अच्छी तरीके से अगर आप ध्यान दे पा रहे होंगे तो बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा अगेन कि जो मेरा बीसी है ये वाला लाइन, अब ये वाला लाइन ये एक दूसरे को पैरेलल है, दिख रहा है मुझे। पहले हमने इन दोनों को पैरेलल लिया, अब इन दोनों को पैरेलल लेते हैं, तो मैं लिखूंगा यहां पे कि लाइन क्या नाम है उसका, बीसी और नीचे ईडी, तो line BC is parallel to line ED, ठीक है। और इन दोनों के केस में ट्रांसवर्सल भी निकल रहे, मतलब ये दोनों पैरेलल है, मतलब इन दोनों क्या है, ट्रांसवर्सल है, तो दोनों में से एक मैं क्या कर रहा हूं, ट्रांसवर्सल मान रहा हूं। तो मैं ये जो सीडी लाइन है, ठीक है, ये दोनों पैरेलल है, तो ये बड़ा वाला जो सीडी लाइन है वो क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्सल हो जाएगा। तो सीडी इज ट्रांसवर्सल मैं लिखता हूं यहाँ पे, सीडी इज ट्रांसवर्सल। तो उसके अकॉर्डिंगली मैं क्या बोल सकता हूं, अगर ऐसा हो रहा है कि ये दोनों लाइन पैरेलल है और ये लाइन ट्रांसवर्सल है, तो उसके अकॉर्डिंगली मैं क्या बोल सकता हूं दोस्तों कि मेरा जो एंगल बीसीडी है, ठीक है ना, कौन सा वाला एंगल बीसीडी है, ये वाला एंगल अगर आप देखोगे, और दूसरा जो मेरा एंगल है एफडीई, मतलब ये एफडीई मतलब ये वाला एंगल, ये एंगल देखो और ये एंगल, दोनों में कुछ सिमिलैरिटी दिख रही है आपको, याद है कुछ प्रॉपर्टीज हमने डिस्कस किया है। ये एंगल और ये एंगल क्या है, एक के नीचे एक, मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल, और corresponding angle are also congruent to each other. तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे कि मेरा जो एंगल है जिसका नाम है बीसीडी, तो मैं लिख लिख सकता हूं यहाँ पे कि angle angle BCD is equal to किससे इक्वल हो जाएगा, किससे इक्वल हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, दैट इज ये वाले एंगल से, इसका नाम क्या है, दैट इज ईडीएफ, ठीक है ना, या फिर एफडीई बोल लो इसको, एफडीई बोल लो। तो यानी कि मैं लिखूंगा यहाँ पे एफडीई से वो क्या है, इक्वल है। ये क्यों हुआ ऐसा, बिकॉज ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल। ये कौन है, करस्पॉन्डिंग एंगल के वजह से ये दोनों सेम आ गए, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। अब इसको मैं मान लेता हूं इक्वेशन नंबर टू। अगर आप ये इक्वेशन नंबर वन को, पहले इसको मैं मिटा दूं, हम्म, अगर आप देखो बिल्कुल ध्यान से देखना, अगर आप ये इक्वेशन नंबर ये जो वन है हमारा, ठीक है, और ये इक्वेशन नंबर टू है, इनको ध्यान से अगर देखो तो ये ABC इक्वल टू बीसीडी है, ये BCD is equal to FD है, तो यहां पे भी बीसीडी है, यहां पे भी बीसीडी है, मतलब इन दोनों इक्वल हो सकते हैं। तो जब बीसीडी बीसीडी इक्वल हो जाएंगे तो ये एबीसी और ये एफडी भी इक्वल हो सकते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं कि from equation number one and two, हम लोग क्या लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू कि मेरा जो एंगल एबीसी है ये इक्वल हो जाएगा, किससे इक्वल हो जाएगा, इससे इक्वल हो जाएगा, यानी एंगल एफ डी ई से इक्वल हो जाएगा। और यही तो हमें शो करना था, यही तो प्रूफ करना था कि एंगल एबीसी को एफडीई के बराबर दिखाओ, तो angle ABC equal to FDE आ गया ना। तो हम लोग नीचे लिखेंगे लास्ट में हेंस प्रूव्ड, ये चीज हमने प्रूव करके दिखा दिया, तो ये हम लोग यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। कितनी बेहतरीन तरीके से हमने प्रूव किया, देखो दिखने में सिंपल दिखता है, थोड़ा टफ था, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करोगे तो आपको आ जाएगा। स्टेप बाय स्टेप आपको पता है कि क्या करना है मुझे, तो definitely you will got the answer, आपको आंसर मिल जाएगा, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। ठीक है, क्लियर है? तो यही थे दोस्तों हमारे टोटल दो क्वेश्चन जो आज हम कराने वाले थे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लगते हैं इस प्रॉब्लम सेट में से, तो हमने ये करा दिए। तो उम्मीद करता हूं इसमें से और जो पहले हमने करा इसमें से कोई बहुत सारे एग्जांपल्स आपको एग्जाम में आ जाए, रिपीट हो जाए, तो आपको बहुत अच्छे तरीके से मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है, तो चलो फिर आज का लेक्चर इसी के साथ समाप्त होता है। मतलब इसी के साथ हमारा ये जो प्रॉब्लम सेट नंबर टू है, हमारा चैप्टर नंबर टू जो है प्रॉब्लम सेट का ज्योमेट्री का, ये होता है कंप्लीट। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ऐसे और भी वीडियोस हम कंटिन्यूस लाते रहेंगे। बाकी सिलेबस के जितने भी चैप्टर्स है, जितने भी लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस है, सब चीज प्रेजेंट है हमारे चैनल पे। व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस प्रेजेंट है, बेहतरीन तरीके से पढ़ाया हुआ है, पूरा कॉन्सेप्ट प्रेजेंट है, बस अच्छे तरीके से देखो और पढ़ाई करते रहो। तो चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर से बता देना। और वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एक रिक्वेस्ट है आप सभी से कि यार हमारा वन मिलियन बहुत जल्दी कंप्लीट कराना हम लोगों को ज्यादा दूर नहीं है। अगर आप डेफिनेटली सपोर्ट दिखाओगे तो डेफिनेटली हम लोग उस मुकाम पे बहुत जल्दी पहुंच सकते हैं। तो प्लीज शेयर टू एवरीवन, और उनको भी बोलना आगे शेयर करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.